तो दोस्तों, क्या आपको पता है 2025 तक ग्लोबल हाइड्रोजन जनरेशन का मार्केट 201 बिलियन डॉलर्स टच कर देगा और अब इस 200 बिलियन डॉलर के मार्केट में उतर चुकी है हमारे देश की पांच बड़ी कंपनीज, जिसके नाम है Ashok Leyland, Eicher, Pinnacle, Tata और बूमा। इन सबको अब सरकार की तरफ से नॉड मिल चुका है। अब हाल ही में खबर निकल कर आई है कि एट प्रेजेंट यहाँ पर काफी सारे OEMs, जिसमें वॉल्वो, आइचर कमर्शियल व्हीकल, ये फिर Ashok Leyland, Tata Motors और कमिंस, ये बहुत ही ज़्यादा डेडिकेटेडली काम कर रहे हैं hydrogen internal combustion engine development में। और टाटा यहाँ पर ऑलरेडी कमिंस के साथ हाथ मिला चुका है कि वो सबसे आधुनिक हाइड्रोजन का इंजन तैयार करके लॉन्च कर देंगे भारत में। एट प्रेजेंट देखें तो Tata Motors ने ऑलरेडी इनके हाइड्रोजन बसेस और ट्रक्स आपको देखने मिल जाएंगे। जल्द ही शायद ये हाइड्रोजन से चलने वाली कार भी डेवलप करने वाले हैं। अपार्ट फ्रॉम that, आपने अक्सर सुना होगा यूनियन मिनिस्टर गडकरी जी को बोलते हुए कि कंस्ट्रक्शन जो इक्विपमेंट्स है हमारे ट्रैक्टर्स और बाकी के, उनको भी हाइड्रोजन पर लाओ, उन्हें भी सस्टेनेबल और अल्टरनेटिव फ्यूल्स पर उतारो। तो कुबोटा यहाँ पर बहुत सीरियस हो चुका है और ये हाइड्रोजन टेक्नोलॉजी पर काम कर रहे हैं। कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट सेगमेंट में ये काफी सारे ऐसे जेसीबीज फिर ट्रैक्टर्स लॉन्च करने की तैयारी कर रहे हैं। और finally last but not the least, यहाँ पर भारत ने अब एक नया एम डाला है कि हम 2030 तक ग्लोबल हब बनेंगे फॉर ग्रीन शिप बिल्डिंग। यहाँ पर आप आर्टिकल भी देख सकते हो, साफ-साफ इसके बारे में बताया गया है। और फ्यूल्स की बात करें तो इसमें शामिल है हाइड्रोजन, मिथेनॉल और अमोनिया। सो कलेक्टिवली आप सोच के देख सकते हो रोड ट्रांसपोर्ट से लेकर शिप और ट्रेन्स में भी, ट्रेन्स भी जल्द ही हाइड्रोजन पर लॉन्च होने वाली है। सो ओवरऑल किस तेजी से फॉसिल फ्यूल से नॉन फॉसिल फ्यूल पर ट्रांजिशन किया जा रहा है, इससे डेफिनेटली मिडल ईस्ट को एक काफी बड़ा धक्का लगेगा। इसके बारे में आपकी क्या राय है अपनी डेफिनेटली कमेंट्स में बताइएगा।